आखिर ऑनलाइन गेमिंग में 28% GST का मुद्दा क्या है अभी तक जो GST लगता था गेमिंग पे वो लगता था 18% गेमिंग कंपनी पर अब सरकार बात कर रही है 28% लगाने का गेमर पर आएए मैं आपको मैच समझाता हूँ दो बंदे आये 50-50 रुपे डाला 100 रुपे की गेम खेली जो हारा वो तो 50 ही हारा अब जो जीता उसको 50 का एक हिस्सा मिलेगा अभी तक डेट रुपे GST जाता था जो कि सरकार के डिसिशन के पास 22 रुपे हो जाए तेरा सो परसंट का इंक्रीज है 10 परसंट का नहीं अगर GST प्लस TDS की बात करें वो साड़े तेरा रुपे जाता था वो अब कुल मिला के 28 रुपे हो गया जो की डबल हो गया और यह गया कहां से यह सब गया गेमर की जेव से जो की 28 रुपे कमाता अब वो सिर्फ 14 रुपे कमाएगा अगर GST अपना पूरा रेविन्यू भी गेमर को दे दे तब भी इसकी भरपाई नहीं हो सकती तो एक existential issue बन गया है gaming industry के लिए कि गेमर इतने कम returns के लिए आखिर आके खेलेगा क्यों और अगर वो नहीं खेलेगा तो हम revenue काने